इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुए को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिग्रेट पीडी दिखे चलती जहां, पबलिक प्लेस पर सिग्रेट भी ना मना है, उलंगन करने पर होगा जुर्माना, धुम्रपान ना करें ना करने दें, धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा, खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान मेहंगा पढ़ता है, धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है, और आपके चाहने वालों के लिए भी धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा, सिग्रेट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है, शाराप पीना सेहत के लिए हानिकारक है, प्राचीन काल से ही भारत की पुण्य भूमी, होम हवन जब तब दान धर्म के वज़े से धर्म भूमी के नाम से प्रख्यात है, आदिकाल से वीर पुरुष अपार ज्यान के साथ इस पुणे भूमी पर जन्म लेकर भारत देश का नाम गौरवानवित करते रहे हैं, हिंदु धर्म के धार्मिक कथा का प्रतीक त्रिमूर्ती हमारे आत्म विश्वास की कमी के कारण बाहरी लोगों के हाथों कई बार खंडित हुआ है और लोगों की भावनाओं को चोट पहुचाया है, पूरे विश्व में ग्यान का प्रकाश भैलाने वाले नालंदा विश्व वित्याले को जब बाहरी लोगों ने आग के हवाले किया, तम निरंतर ती माह तक संग्रहाले में रखे ग्यान के ग्रंथ शोलों में चलते रहें, फिर भी ये मूर्ती नश्ट नहीं हुई, ग्यारवी शताबदी में आदिशक्ती का एक अंश गाउं के मध्य खेत्र में प्राण प्रतिष्ठा के लिए मैसूर शिवाले में लाया गया, जब बाहरी लोगों ने आक्रमण किया, तो भगवान के पुजारी शिवम राज सौ जनों पर अकेले भारी पड़े, और राजा विक्रम की तरह युद्ध करके पूने स्थल पर हमला करने वाले तुश्मनों को धूल चटा दिया। उस समय के राजा जगदेव राव महाराज जी ने धर्म की रक्षा हेतु उस वीर पुरुष के नाम को अमर करने का निश्चे किया। पूरी शद्धा के साथ निभाते आये हैं। की जेजेकार कर रहे हो। बुद्धी भरस्थ है। यह हमारे मिनिस्टर साब है। तो उससे क्या फरक पड़ता है। बंगती में खड़ा कर वाओ। मेरी इस तरह बेशस्थी करने के लिए यहां लेकर आये। मंद्र जी माफ कर दो पहलत है। मिनिस्टर साब यहां इसलिए आये हैं ताकि हमारे मंद्र को ज़्यादा से ज़्यादा फंड रिलीस करवा सकें। मंद्र को फंड दिलवा कर अगर उन्हें लगता है कि उनके सारे पाप धुल जाएंगे तो उनसे कह दो यहां आने की जरुवत ही नहीं है। पहले तू यह तै कर ले कि तुझे आ रहना है या नहीं। यह गंदी राजनीत करने वालों का पार्टी ओफिस नहीं है। सच्चाई, धर्म, न्याय, नीत का स्वदंत्र पीठ है। इस पीठ से ही हमारी इज़त बरकरार है। हम इस पीठ की शान को बरकरार रखने के लिए किसी भी हब तक जा सकते हैं। जब भी हम अपनी योगेता खो देते हैं, तो यह पीठ नीचे उतार देता है। यह बंडित, मैं वो मंत्री हो जिसके पास 28 अमेले का सपोर्ट है। मेरी बात नहीं मानने से, सीम के कुर्स हीता खेल जाती है। और ऐसे मैं मैं तुझे छोड़ दूगा। जब तक यह पंडित इस मंदी में रहेगा, मैं यह आपकादम नेखू। यह बंडित जानता नहीं की मेरी पावर क्या है। वो यह बिलकुल नहीं जानता की मैं कौन हूँ। उसे यह भी नहीं पता की कल पाटी मीटिंग है। मैं सीम से बात करके उस मंदीर को हमेशा के लिए बंद करवाद हुआ। मेरी पेज़ती करने वाला वो पुजारी वो परमेश्वर का पच्छा। अगर उसे भिखारी नहीं बनाया तो मेरा नाम में पाटे नहीं। मंदीर जी, आप इतनी छोटी सी बात को इतना बड़ा इश्य क्यों बना रहे हैं। देखो, उस मंदिर का रख रखाव। और पूजा पाट जैदिवराव महराज के जमाने से तामर पत्र में सुनरे अक्षरों में उनके वन्षचों को लिक्टर दिया गया है। अपनी बक्वास बंद करो। इसी समाने में किसी ने लिख दिया तो क्या हूँ। आज इस देश में हमारा ही राज है। अधे हमें मानना ही पड़ेगा। देखे ये सच है। हमारे देश को आजादी मिलने के बाद उस मंदिर को इंडोमेंटल में शामील होने से रोक दिया गया। ये एक इतिहास में दर्ज हुआ पुन्य अस्थल है। उसकी देखबाल वही करेंगे इसकी इजाज़त उन्होंने कानून से ले ली है। तो तुम लोग क्या चाहते हो। मेरी पेज़ेती करने वाले को छोड़ दू। उससे पदला नहीं लू। आपको इसके लिए कौन रोक रहा है। बस सही समय देखकर उस परमेश्वर पुजारी की करदन सर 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 काट कर ठेक दूंगा। तुम क्या करोगे मुझे नहीं पता। लेकिन वो पुजारी तुबारो उस मंदिर में नजर नहीं आना चाहिए ये मेरा फैसला है। ठीक है जैसा आप चाहते है वैसा ही होगा। आप चिंतना की। मेंस्टर के साथ आपने जो किया वो बिल्कुल सही किया गुरुजी। देखिए हर एक धर्म के अंदर ऐसे अहंकारी लोग होती ही है। पवित्र मंदिर के अंदर प्रवेश लेने से पहले अपने सारे अहंकार को छोड़ कर प्रवेश करें। तो ही 33 करोड देवताओं को अपनी आखों से देख सकते। बिल्कुल सही गुरुजी। इस बश का उत्सव भी जल्द ही आने वाला है। जी हाँ, इस बार इस उत्सव का आयोजन बहुत धूमधाम से होना चाहिए। वो क्या है ना, कि इस उत्सव में लाखों की संख्या में भक्त जनाने वाले हैं। उन सब के लिए भोज का प्रवंद भी उचित तरीके से होना चाहिए। किसी वस्तु की कमी नहीं होनी चाहिए। ठीक है गुरुजी। ठीक है, अब आप लोग जाए। शंकरा परमेशुरा। लीजिये। तुम आज आरती में क्यों नहीं आई। आप जब शिव की आराधना करते हैं, तब आपको सामने कुछ दिखाए देता है भला। आज एक कादशी है, फल, दूद कुछ लाऊं आपके लिए। नहीं भागिवान, पता नहीं क्यों मन कुछ व्याकुल सा हो रहा है। क्यों जी, ऐसा क्या हुआ। मठाधीश की उपाधी का ये, ये मेरा अंतिम वर्ष है। और यही सोच कर, मेरा मन अत्यनत व्याकुल हो रहा है भागिवान। उसके लिए तू इतनी चिंता क्यों कर रहा है। तेरे बाद तेरा पुत्र शिव प्रसाद है न। ये याद रख, कब क्या होना है, किसे क्या बनना है, ये सब उपर वाला जानता है। आप कहे तो मेशे उससे इस बारे में बात करूं। अब क्या बात करना है उससे। क्या वो मेरी बात सुनकर उसका पालन करेगा। वो सब तो ठीक है। उत्सों में उसे अमंत्रित किया है कि नहीं, वो क्या है ना, कि अमेरिका से उसे यात्रा का प्रवंद करके आना होगा? पिताजी उसने बताया था मार्स प्लेनेट में सेटलाइट लाँच करने का डेट नजदीक आ रहा है, अब दो हफ़ते से फोन भी नहीं आया, मैं फोन करके देखता हूँ, अच्छा बताओ, तुमने शिवम को भी कहा है कि नहीं? हाँ, जब देखो तब एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट का बहाना देकर, ये देश वो देश भटकता रहता है, वो क्या एक्सपोर्ट करता है, ये भगवान ही जाने अब किसी एक स्थान में रहने वाले की स्थिर पहचान रहती है अब उसे हम फोन करें भी तो कहां यहाँ वहाँ बवंडर की तरह घूमता रहता है वो बिल्कुल बहती नदी तेज वायू घूमती हुई भूमी फैलती हुई आग कभी भी एक ही इस्थान पर नहीं रुपता है वैसा ही है यह शिवम सदा यात्रा करने वाला काल भैरव मुंबई में सीरिल ब्लास्ट कराने वाले मास्टर माइन अमंदुला खान को सन 1985 में अरेस्ट किया गया था उसके चन्द दिनों बाद ही उसके संगठन के लोगों ने केंद्रिय सचीव की लड़की का अप्रहण करके इस आतंकवादी की रिहाई की मांग रखी थी इनके आगे सरकार को दी जुकना पड़ा था रिहा होते ही पाकिस्तान जाकर कोरियन माफिया के साथ मिलकर हिंदुस्तान में ड्रग का कारोबार शुरू कर दिया भारतीय मूल के एलेक्स नाम के एक डौन के साथ सोने के धंदे के सिलसिले में जब उसने एक मीटिंग सेट की उसी वक्त इंटरपोल ने अटाइक किया जिसमें अलेक्सेंडर भाग निकला और ये पकड़ा गया मिस्टर अमंदुला खान आपके उपर जो इलजाम लगे हैं उसके लिए आपको जमानत नहीं निल सकती इसके बावजुद आप रहा होने के लिए सरकार फे प्रेशर बना रहे हैं इस बारे में आप कुछ कहिए प्रेशर बनाने की मुझे जरुवत पड़े इतना कमजोर नहीं हूँ और ना ही खुद को छोड़ने के लिए मैं किसी के सामने गिड़गडाया हूँ उन्हें खुद छोड़ना पड़ा है मुझे वॉंटेड लिस्ट में शामिल करने वालों से लेकर अरिस्ट करने वालों तक सभी कौभी से ठंडा बुखार आना शुरू हो गया है जैसे मैं चाहता हूँ उसी तरह चलेंगे तो यहां सुख शान्ती के साथ रह सकते हैं ये वो अच्छी तरह से जानते हैं इतनी सिक्यूरिटी यहां पर लगा रखी है इसलिए नहीं कि मैं यहां से भाग जाओंगा बलकि इसलिए कि भूल चूक से भी मुझे कोई तकलीफ ना हो जाए अगर ऐसा कुछ हुआ तो फिर खून की होली खेली जाएगी तो ने डबल गेम खेल कर चंद प्यादो को क्या मार दिया ये मस समझना की गेम इस ओवर वो बाहर जरूर आएगा दे रील गेम बिगिंस नाव बेबी उसको बाहर लाने का काम मैंने ही किया है नाव ही जो मोर खान गया कबरस्तान तो एक लड़की है इसलिए छोड़ रहा हूं तुझे जी ले अपनी जिन्देशाएगा तुम लोग अपने माथे से विबूती चंदन सब पॉंच लेकिन क्यों वो पक्का नास्ति की अउलाद है वहां थे पर विबूती या ठीका देख लेगा तो चंबले के साथ करोच का निकाल लेगा अज़ा क्या कि अ कि अ कि अ कि अहन प्रम्भास में मेरे लिए मैं खुद भगवान हूं कि मुझे इस तरह से घूर क्या रहा है बैठ जाए तुम जोर जबरदस्ती करके जिस जमीन पर कबजा करना चाहते हो वो कोई बेनामी जमीन नहीं है वो प्रॉपटी मंदिर के नाम है बिलकुल नहीं उस जमाने में उस वक्त के महराजा ने मेरी परदादी को तौफे में लिख कर दी थी वो जमीन और उसके बाद महराजा के सामने ही तुम्हारी परदादी ने वो जमीन मंदिर के नाम कर दी थी हे, ज्यादा हुश्यार मत बन, चुप चाप उस जमीन को फिर से मेरे नाम कर दे मैं ऐसा पिलकुल नहीं करूँगा क्या कहूँ अगर तुझे यहां से जिन्दा खर लोटना है, तो उसका एक ही रास्ता है सीधे से वो जमीन मेरे हवाले कर दे, वरना मैंने इस पर साइन कर दिया, अब मुझे जाने तो इसकी लास ले जाकर एक गड़े में डाल दो, और वहाँ एक नारियल का पेड़ लगा दो भूतनाज जी, आपका नाम बिलकुल सही है, माव अपने सोच समझ कर रखा है भाई, जब आप उसके सर पर नारियल फोड रहे थे, तो हमारा दिल तक दख दख कर रहा था भाई, आप इस तरह कितने नारियल फोड चुके हैं कितने सर फोड़े उसका हिसाब नहीं है, तो नारियल का हिसाब कैसे रखोंगा, लेकिन एक बात जरूर याद रखना, आली में जितने सर फूटेंगे उनमें तुम तीनों के सर शामिल होगे, मेरी चाली सिकड की जमीन में जो गौश आला है, कहा था उसे खाली करवाओ, व लेकिन कुछ ही दिनों में वो उस कुरसी से उतरने वाला है, देखो, अब मुझसे और इंतजार नहीं होता, क्या है ना, मैं नारियल फोड़ने के लिए बहुत उतावला रहता हूँ, आपको फिकर करने की कोई जरूरत नहीं है, तारी जिम्मेदारी हम तीनों पर छोड़ मित्थी मित्थी मित्थ नन्मृतंग तुंग मंगल, मनिक्रम प्रवत्तित प्रचंड तान्ड वस्षिवा, दस्त तुष्ट पन्न गीति हाता हाता बासमान, सिष्ट रच्छनं करोमे युप्पि देगी दूर्चटी, प्रत्त सिक्ट मज्यरित्त ख्षाल नोज्य सिष्टि देजि करोम्यहं, रत्त विशेक धर्पनं, रत्त विशेक धर्पनं गुरुजी, आपका संगित सुनकर तो तालाब की मचलियां भी उपर आकर अपना नृत्ति दिखा रही हैं स्विध द्वानों के पास एक ही गुण होता है, लेकिन आप गुरुजी, हर किसी की आवाल में कैसे गालेते हैं, आप बहुत तलेंटेड हैं, ये बात पूरा संसार जानता है, मुद्दे की बात करो, गुरुजी, आज आपको ढूंटे हुए एक बड़ा आदमी आया था, कौन था? उनकी लड़की की शादी में वो आपसे संगीत संबेलन करवाना चाहता है, तो कर देंगी? मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपने इससे पहले एक शादी में गाना गाया था ना, शोक संगीत, या कौन किसका है, बेरहम दुनिया है, इमोशनल गाने मत गाना व पावर संगीत में नहीं, आपके पेट में हैं, भूल गया आप? उस मंदिर के जमीन और हमारे भूतनात के जमीन के बीच में, गौशाला एक पौंडरी के तरह थी, बिल्कुल बिल्कुल, उल्टी सीधी तरकीवे आजमा के सारे जानवरों को कसाई खाना भिजवा दिया, ए चल-चल, आपके लिज़, चल-चल, बातरा, चल, चल-चल, लिज़, आलम धोले नात, अध्याचार, महात्याचार, शथ्या नास हो जाएगा पापियों, जैसा बीच बएगा, वैसा ही पल बाएगा, याद रखना, दूद देने वाली का, रक्त बहाने वाले पावने प पापियां, तुम्हारा सत्यानाश हो, सणीगली चीजों को खाकर पचाने वाले गिद्ध अतम, गोर संकट आने वाला है, तुमने जो जाल विछाया है, उसमें तुम लोग ही फसोगे, जोग एक धुम के तु, तुम्हारे विनाश के लिए, अब आज चुका है, क्या है बे, बीच सड़क पर भाई खड़ी कर रखी है, उड़ा कर निकल जाओं क्या, तुम्हारे सर, आप जो जानवर ले जा रहे है न, उनमें मेरा भी एक बचड़ा है, छोटा सा, अगर आप उसे मुझे दे दे तो, उसे तुझे दे दू, रोकड़ा, रोकड़ा देकर ह लेख रहा है, प्लीज बाद को समझें, सर बात कोश यू है कि अगर आपने उसे गंजा भी कर दिया, तो भी आपके सर जितने बाल भी नहीं मिलेंगा, प्लीज सर, प्लीज मेरी बाद आदेकर, प्लीज सर मांदेए, प्लीज सर, चल दूर रहे, एक मिनेट रुख जा हाँ सब्सक्राइब किया किया तुमने एक को का था तुमने सबको उतार दिया हमने नहीं सबको इसी नहीं उतार रहा है ऐसा क्यों किया देखाई नहीं देरा मैं बात कर लाँ चोना चाहिए क्या पाउनों के जैसे इस से बातकर रहा है इसकी बोली तुझे समझ में आती है क्यों नहीं समझ में आएंगी यह कह रहा है कि इसे मों भी और चाहिए अभी चल रास्ता ना अप सुझ पदेख दर m मैं लावारिस नहीं हूँ हाँ तो ये भी लावारिस नहीं बनना चाहता हूँ तो बोलो माता आहां बोलो बोलो तो ये बात है ओहो ऐसा क्या ठीक है ठीक है मैं बात करता हूँ के डॉंट वरी डॉंट वरी ठीक है ठीक है इसकी मा को भी ले जा हाँ बात यह है कि हम दोनों के ये सोदों में चोटा सा चेंज आ तो अब दीदी को Why को सब को यह अपने सब को यह लहां पर नहीं चाहती हسم यह यह है कि तुम हिन सब को मुझे लटाओे या फिर नहीं आफ दंस आपन को दंकी दे रहा है अब तो आप उन तेरे को कोहीं कसाई खाना ले जाएगा समझा हाथ हटा बे नहीं हटाया तो कि क्यों बुला रहा है वो मरकर जैन्नूम पहुंच गया है क्यों कि जाएगा क्या उसके पास इन्हें इन्हें हाथों से इन्हें हाथों से तो जानोर को खाता है ना इन्हें तोर देना हम हाँ स्राम है पक्रिंब्र टी तरह चाहएवे जरावी मैशने है योग्ति झिंपान्जी इके तरह दिक्ता है टूटाएवे जानागी जाना न्या किया है जानवरों को काटता है तू क्यों भूल गया कि उसका दूद्ध तू पीता है और अब सुई को काटने जा रहा है तू हां बेरे में बेरे में की फ़त पार करती है इंसानियत नहीं है क्या हां अगर कल को तू बूड़ा हो जाएगा तो तुझे भी कसाई को बेज़ दू इसी गाय का दूद्ध पिया ना तुने तुझे तो इसका ऐसान मानना चाहिए याद रख जो गाय है ना वो भगवान है और उसे मानने वाले सेतान है अगर मैं कसाई खाने पहुंच गया ना तो याद रख मेरे हाथ में होगी एक छूरी और उसकी धार पर होगी तेरी गर पहुत जानी चाहिए समझे कि नहीं है गुरु जी टैलेंटड होते होए भी विवा क्यों नहीं क्या क्या प्रब्लम है एज क्या साइस क्या फेस क्या या फिर टोटल मैटर भी क्या मेरी वाइस सुनके हमारी इंडस्टी की लड़किया मेरे पीछे पड़ गई तो भी रब प्रब्लम क्या है रात मारूगा इस बीपक राक से दीख चलू थी में गमलाहर से वर्शा हू थी यह क्या है गुरू जी आपका संगी सुनकर लड़की ही प्रकट हो गई यही तस्वर सम्राट का कमाल है गुरू जी नारी कसा ही बढ़ गई यहीं क्या कर रही है इतने खु कर दोंगी नहीं कि खुद्धें खर दोंगी एई प्रकट अब दोव भी हमारी लिए बुरू जी हमसे मिश्टेक हो गई अधे पर मद गया हर आज तो शिवम की हत्या निश्य है क्या हुआ शिवम कोई कुछ पीछे बना है क्या कुछ तो मैं पत्थर मार के भगा देता है तो काली बहां चांदी साच्छा तरे पीछे है तो क्या समझ रखा है एक ही बार में सिर्शिक भर अलब कर दोंगी यह क्या हुआ जो हत्या करने गई थी वह विवाह की बात कर रही है गुरू जी क्या आपका ट्रैक क्लोज अरे थूप तो इसे शादी कॉल करेगा तुझे पता है तू कैसी लड़की है ना शरम ना हया यह कोईता लेकर भी सड़क पे मुझे दोड़ा रही है गुरू जी आपका ट्रैक ओपन अंकल जी आप इस लड़की को नहीं जानते हैं पता इसने दस्वी में क्या किया था इतनी शौट स्पैंकर पेड के ओपर चड़ गई थी और मुझे नीचे बठा दिया था आम जो चुराने थे इसे शिरकी सवगंद काश तेरी जेगे वहां पर मैं क्या पापा आप हमेशा उसे की तरफ दारी करते हैं तेरी किसमत अच्छी है वह खुद शादी से इंकार कर रहा था आज आया है कल चला जाएगा 6 महीने तक नहीं दिखेगा वह कहां क्या करता है किसी को कुछ नहीं बता यह लड़का तेरे लाइक नहीं है एक अच्छे ल रुको गुरू ओ श्रीकुमार कैसे हो टोपी पहनाने का बिजनस किसे चला पुरानी बातों को तुमने अब तक अपने पीट में पचाया नहीं ठीक है आर अच्छा बताओ क्या काम है ज्यादा कुछ नहीं बस तुमसे एक छूटी सी हेल्प चाहिए थी ओ मुझ से बोलो क लेकिन एक बहुत याद रखना दोस्त कि महार डेंजरस है यह जो तुने अपने आइंटी ना खड़ा कर खाना इसे चुपा ले वरना नोच के बहार निकाल देगी आल देगी आल दे बैस जा मुझे घुरू थैंक्स गुरू टाने गुरू ओके तुम सवालों से दीदी ट्रस्ट की सारी लोग मिलकर जानवरों को कसाई खाना भेज रहे थे राम उसके बाद क्या हुआ वहां हमारा श्रीवम पहुंच गया और उसने उन सारी जानवरों को बचा लिया इसे ले ढुग जाओ जल्दी नहां कर आओ मैं तुम्हारे लिये खाना भाए है ने ने मुझे पता है तुम्हारी मनद पसंद चीज मैंने सब बनाने इन हाथों से बनाया हल्वा पूरी खाय मुझे अर्सा हो गया मैं पास्विट में आता हूँ ठीक है जा इसे हो भाई हाई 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 पावन हाई हाई चाचु यह लो इसे खोलो जो तुम्हें चाहिए बोले रोलीगा थैंक यू क्या बात है बुछ से पहले ही आप उच गये बस परसो इसका एक्जाम खत्म हुआ और पापा ने कहा कि उच्सव आ रहा है तो आप लोग आ जाई हूं जल्दी आ गए तू लास्ट मंथ अमेरिका आने वाला था तू आया था यह नहीं कुछ पता ही नहीं चला आया था लेकिन तुरंट लॉट तुमसे मिल नहीं पाया यह पहली बार नहीं है कि तू ऐसा कर रहा है हूँ अब क्या कहूं तू लड़की है ना वो तो साक्षात काली का उतार है इतना बड़ा कोईता लेकर बिंदास होकर मेरी जान लेना चाहती थी वो अरे बापर यह क्या बेचा तुम उसकी बुराई कर रहे हो तुम तो उसकी जान हो क्या कहा जान हूँ नहीं भागता तो बीच बजार में मुझे टपका देती है वो तो अंकल आगे तो मैं बच गया अब ऐसी लड़की से कोई शादी करेगा क्या मुझे अपनी जान प्यारी है मतलब तुम्हें मन्जूर नहीं है तो फिर ठीक है ये बात याद रख उनके होने वाले दामाद का गवर्मेंट ऑफिसर होना बहुत ज़रूरी है ये उसके पिता की शर्थ है तुम विदेश आने का खयाल छोड़कर यहीं रहेकर कोई अच्छी सी नौक्री कर लोगे तो मैं किसी तरह उसके पिता को मना लोंगी आपकी बेटी से शादी करने से बैता रहे कि मैं पूरी जिंदगी विदेश घूमता रहा हूं क्यों शिवाम पापा कब आया बेटा अभी अभी आया पापा इस बार दस पंदरा दिन के लिए यहां रुकेगा या फिर से चकर गिननी हो जाएगा मेजर एक्सपोर्ट का का कर आया हूं ठीक है इस बार कार्तिकुद्सों के बाद ही तुझे यहां से जाना होगा पापा मम्मी के हाथ का खाना और आपके हाथ का प्रसाद खा करी जाओंगा यह फैसला कर गया है अच्छी बात है शिवाम अरे जल्दी आ कब से बुला रही हूं हारा हूं मा आता हूं मा बुला रही है हमारे लिए क्या आदेश है बताते हैं मेडिकल रिपोर्ट तो आ गई है लेकिन अभी एखास आदमी का ना पाकी है शुक्रिया मेरे दोस्त शुक्रिया लगता है अपनी डेट बॉड़ी पर पूल चड़ाने वाला पहला आदमी मैं ही हूं जब भी ऑपरेशन कॉम्प्लिकेटड हुए है तुम रिस्क उठाकर मुझे सेफ करते रहे लेकिन अफसोस मैं तुम्हें सेफ नहीं रख पाया इसके लिए दिल से सौरी मेरे दोस्त तुम्हारी मौत के साथ मेरी आइडिन्टिटी भी ख़तम ओओ, कन्फ्यूजड कन्फ्यूजड के हो रही हो स्नेक यू आ टू प्रेशरस टू बी लास्त तुम्हारी मुलाकात हमेशा मुझसे ही उगती थी ये तो बस मेरा एक मौहरा था मेरा दुश्मन एलेक्स मुझे नीचे गिराने के लिए कैसे कैसे प्लैन बना रहा था मुझे पहले से पता है लेकिन उसका फाइनल टागेट क्या है ये जाननी के लिए अपने डुप्लिकेट को उसके साथ मीटिंग के लिए भेजा था उसने तो मुझे शम्शान पहुचाने का पूरा बंदोबस्त कर रखा था सत्य आज तुम जिन्दा हो यही बहुत है कम लेस्स सेलिबरेट डुप्लिकेट के मौट की खबर लीग नहीं होनी चाहिए मेरा दुश्मन मर गया इस ब्रेकिंग न्यूस के साथ मैं जिन्दा हूँ ये संसनी खेज खबर एक साथ आएगी अलेक्स को मनुला खान का रेंज क्या है सिर्फ यही पता है लेकिन इस खान का रिवेंज कैसा होता है ये अब मैं उसे दिखाऊंगा अलेक्स देखो वेटी संगीत में सब कुछ भूलाने की शक्ति है संगीत सीखने से लड़की की इज़ब बरती है रिष्टे की बात करते समय लड़के वाले लड़की को का ना आता है कि नहीं ये पूछते है ना बोलने पर ना कटती है संगीत सीख लोगी तो विवा भी हो जाएगा और श्रिवम को भूल भी जाओगी चलो मंगनी की बात करने के लिए लड़के रुसके प्रदा पूरी रस्मिक साथ यहां पर आ रहे हैं अभी गदे के बची इवाद नमस्ते शंकर भाई अंकल जी नहीं तो क्या दादा बोलू नहीं श्रिमान हाइट और साइस छोड़ दें तो हमारी और तुमारी उम्र लगवा दहसे अगया दो है यहों आप कैसी बाते करें। आपकी तो शादी लायक जवान पुत्री हैं मेरी अभी तक शादी नहीं हुए अभी त देखने का टाइम नहीं था अब आप जल्दी से हमारी बेटी को संगीत सिखा दिए यह खड़ी रहती है तो बिल्कुल सितार जैसी लगती है ताहन पूरे की तरह लगती है यह लिजे श्रीवान गुरू दक्षिना अथी तरह संगीत सिखाएं आप फिकर मत कीजिए आपकी बेटी को संगीत में पूरी तरह डूओ कर बाहर निकाल दूँगा अम्मा जी सिंग जी शंकर जी ये सभी लोग मेरी साधना से प्रसंद होकर मुझे इनाम दे चुके हैं तो तुम मेरे पास संगीत सीखने का मन बना चुकी हो ना ये दो गधे पिछले तीन सालों से मुझस कैसे संगीची साथना करने के लिए मैं हिमालय परवत में जाकर आलाप करते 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 थक कर मैं वहीं सो गया था वाइट और वाइट ड्रेस में फिर सरसुती हाथ में लेकर प्रकट हो गई थी उन्होंने मुझसे पूछा कि बोलो कितना अमांट चाहिए तुम्हें मेरा मजाक उड़ा रही हो अगर शार्दा माकी मुझस पर क्रपा नहीं होती तो आज शास्त्रिय संगीत हिंदुस्तानी संगीत राष्ट्र संगीत लोग संगीत रॉक पॉप हिपॉप क्या मैं ये सब कभी गा सकता था संजी क्या का लुप हुप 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 कि वाफ लुड वाफ लुड दुड रख गॉड लेक लॉड कड़ लॉड ओॉड वॉग लॉड बाउ लॉडा गुरु जी तुमने कहा कि गाना सुनाता हूं तो फिर इसे रोग क्यों रहे दे संगीत क्या है तुम्हें इसका बिल्कुल ग्यान नहीं है यह पॉप पॉप संगीत है क्या मैं भी सीख सकती हूं आसन ग्रहन करो कन्या लेसन स्टार्ट करते हैं तुमसे अच्छी तरह है कुझ मैं यहां अकेना बेठा है अब मैं अपनी चाल चल देता हूं यह कैसे इंसान हो यार तुम ऐसे भुरार हो जैसे को जानवर गुरा रहा है तरह बुरी आवाज भी नहीं थी यार और नहीं तो क्या पास गर गर गेंड़ी की तरह गुरा रहा है यह तीन पैक का असर है ना पैक का असर है क्यों बे भावानी ने अब तक तेरी मांग नहीं भरी क्या वो तो किसी भी दिन भर वालू लेकिन उसके बाप के दोनों पैर मेरी च्छाती पर पड़े हैं क्यों ऐसा क्या हुआ कल उस भावानी बहुत अच्छे लवर्ज हैं देखो दोस्ती की बीच में धरार आ जाएगी अरे पहले मेरी पूरी बात तो सुन ले माना हम दोनों लवर्ज हैं लेकिन वो लड़की तुम्हारी होगी अब तुम कुछ मतलब की बाद करें अब मेरा आइडिया सुन तुम मेरी औ तेरे एंटिना की कसम शीगरी तेरा विवा संपन हो तथास तू जाओ एक मन चला आया चुटा नहीं चल जा न जा आगे बढ़ा दीवाने पन की इंतहां है यह अपनी बच्ची की तारीफ नहीं कर रहा हूं लाखों में एक है बढ़ों के आगे तो सर नहीं उठाती डिग कर दने ऐसा कभी हुआ यह कि आपका प्लान तबी और ऑफल्सूरा आपकी पड़ा प्लाम किया था नवस्ते नवस्ते अंकल जी नवस्ते टोपीज़ी तुम मिकलوتे यहां क्यों और आ यंश्बू इस लिए मेरे उ Machtrique इंकल है आपके इकलोफ ऐ अआ बेति हैं के मैं अगलो बच्ची को लेकर आओ पता नहीं अब कौन सा बुरा काल आने वाला है इन्हीं भी मैंने कहीं है अच्छा ये क्या-क्या थुम्न हो पापा लगता इस लड़की को भी मैंने कहीं देखा है इसमें शक्कर तो बराबर से मिलेगा है हाँ मिलाई है लेकिन मिक्स नहीं की है तो करो जानेमन मिक्स करो हाँ ए जी मेरी फिंगर छोटी है ठीक है तो लाब मैं करता हूं के यह तुम सब किसमने क्या करे हो यह अपना मुझ बंद कर मैं तेरे लिए काम कर रहा हूं इस गाओं की हर एक दिवार पर इन दोनों की तस्वीरे मैंने देखी है अब सब कुछ खत्म हो गया पापा अरे यह तो क्या कह रहा है जहां उंगली गुमा रहे हैं वैसे हमें भी गुमा रहे हैं दूद में किसी भी कीमत पर में इस बी ग्रेड मुवी से शादी नहीं करूं चलो बाबा एक मिनिट मुझे ब्लॉप बस्टर मुवी हूं तुम मुझे रिजेक्ट करोगे तुम्हारी हैसियत ही क्या है मैं तुझे रिजेक्ट करती हूं चलो बडाया हो जी चले यहां से अरे अंकल आप पेकार का टेंचिन क्यों ले रहे हैं यह वो पिक्चर है जो डबा है रिलीज नहीं हुए लेकिन आपकी लड़की का उसका तो सिल्वर जुबली होने वाला एस सुपर हिट लड़का मिलेगा उसे हां मेरा काम तो हो गया ठीक है आप कुछ कहना चाहते हो क्या आपके तिवर बदले बदले लग रहे हैं वीवारों पर तस्वीर बना के रिष्टे बिकाड़ता है क्यों क्या बात है तुम्हारा ससुर तो तुमसा अच्छा आटिस्ट है दोनों गालों पर क्या पेंटिंग बनाई है तस्वीर बनाने वाला मैं हो और तस्वीर बनवाने वाले तुम हो तो ये बात लड़की के बाप तक कैसे पहुची जरा ये समझाओगे मुझे राप दिन महनत करके तुम्हें बहुत ये बढ़िया तस्वीर बनाई है तुम्हारी ये कला जगत प्रसिद्ध होने वाली है आट वाई श्रीकुमा लिकर सब दूर आटोग्राफ बना दिया है कैसा है तुम्हें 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 बता उस लड़के ने तुझे रिज वो किसने बनाई और कौन बनाएगा शिवम ने हाँ उसी ने वो है ना मुझे बहुत चाहता है इसलिए ऐसा किया लेकिन वो कभी चैताता नहीं आखिर वो अपने प्यार का इसहार मुझसे कब करेगा पता नहीं लगता है वो आ गया है मैं उसका मूझ खुलवाते हुए छ मा जितनी सीरिस को लग रही हो क्यूंकि मैं सीरियस हूं मैं तुमसे एक बात पूछती हूं क्या सच बताओगे मा मैंने अपनी जिंदीकी में तुमसे कभी जूट बोला है तो फिर ये बता गाउं के दिवारों पर तेरी और भवानी के ऐसे आड़ी तेरी तज़ीरे किसने बनाई है उस मोटू श्रीकुमार ने और बनवाई है मैंने किसलिए ताकि भवानी की उस लड़के से शादी नहों सके ऐसा करवाने से तुझे क्या मिलेगा मुझे भवानी मिलेगी और क्या मा मतलब वो तुझे पसंद है ये क्या मा बेटा से ऐसे सवानी कुछे जाते है तुझे पसंद है या नहीं पसंद है मुझे कुछ सुनाई ने दिया जरा जोर से बोल बावानी मुझे बहुत पसंद है तो फिर गदे उस बच्ची को तू जान बुच कर क्यों सताता है देखो मा ऐसा है कि अगर मैं उसे चाहता हूं यह उसे पता चल गया तो मेरी शादी से पहले ही तुम दो तीन बच्चों की दादी मा बन जाओ गया मैं तुमसे दूर नहीं होने वाली अब कहां चाओंगे मेरे शूना मैंने अपनी सेफटी के लिए अपने डुपलिकेट को रखा था लेकिन उसने डुपलिकेट को मार कर औरिजिनल को ही डमी बना दिया कोई भी सिर्फ मेरे फोन कॉल पर भाई का आदमी आ रहा है ये कहकर सारे काम का छोड़ कर मेरा काम पहले करता था लेकिन आज जब मैं खुद फोन कर रहा हूँ कोई फोन उठाने को तैयारी नहीं अब तुम्हीं ये काम छोड़कर बाहर कहे ना तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ी जाओंगी जहां भी जा आजाओंगी मैं कहा रहता हूं यह मुजे नहीं पता तो फिर तुम और नोनती पहरोगी वही ना, वो मोटू, वो प्राब्लम नहीं, वो तो अच्छी बात है, उस प्राब्लम का बनाऊंगा मैं, लाव ट्राइंगल और कर दूँगा, फिनिश आज से आपका खाना पीना सब बन, आज के बाद सिर्फ गाना बजाना, जिस टीडिया के पीछे आप देना, वो तो प्र करके उड़ने वाली थी, वो तो सही वक्त पे आकर शिवम ने मदद की, तो वो नहीं उड़ पाई, इस खुशी के मौके पर एक गाना हो जाए, अच्छा, मुझे आप से कुछ बात करनी है, हम दोनों के बारे में बात करनी है, हम दोनों की परस्टनल बात है, इसलिए इंचलों, तब लाडोला कुठाओ, और रावाला हो जाओ, चलो, चलो, चान बची, चलो, डाउन डार्लिंग, ओहो, ओहो, गुरू, कलो, शिवा मंकी ने मुझे गुद नियूस दी कि वो शादी का प्रोग्राम कैंसल कर रहा है, रात को जब मैं सोई थी, तब एक मोटा सा चेहरा मेरे सामने आया, जो मेरे मन को भागया, फोकस करने के बाद जब मैंने देखा, तो वो आप थे, क्या हम स्वीटी, आप से एक सवाल पूछू, क्या ये आपके चेहरे का जादू है, जो मैं बिगल कर पानी पानी हो जाती हूँ, अफ कोर्स, I have decided, I love you, what's next, अब आप आकर मेरे पापा से हमारे शादी की बात कीजिए, ओके स्वीटी, भवानी अब तक घर नहीं आई है, शादी के लायक हो गई है, फिर ये म्यूजिक सीखने की क्या जरूरत? सोचा था, संगीत सीख लेगी तो अच्छा लड़का मिल जाएगा, लेकिन वो उसे तो लाजशरम ही नहीं है, तुमारी वज़ा से, ऐसा उसने क्या कर दिया? क्या कर दिया? जब भी को याता है, गाय की तरह सिंग मारने दोड़ती है, मेरे जीते जी पता नहीं उसके शादी होगी की नहीं होगी? मरने की बात क्यों करते हूँ पापा, आपको इतनी जल्दी मरने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं अल्रेडी अपने लिए लड़का सेलेट कर चुकी हूँ, किसे? उसे शीवाम को? ची, उससे शादी कौन करेगा, ना उसका सूर अच्छा है और ना ही वो संगी चौनता है, बिल्कुल सही का, अच्छा हुआ तेल दिमाग से उसका भूत उतर गया, मैं बहुत खुश हूँ, बदल का कौन है बूल? अपने म्यूजिक टालेंट से सबके दिलों का टैनेंट बना हुआ, वही मेरा फेमेस म्यूजिक कुरू, श्री साथ सुरों का मालिक यानी समराठ मेरा दिल चीट चुके है, अरे फूटी किसमत हमारी, ये बच्ची अपना बचपना कब छोड़ेंगे, बड़ों की इज़त को भरे बाजार में निलाम करते हैं, आप ली की वज़े से हुआ है, इसके जिम्मेदार आप ही है, तुम किसे कह रही हो, बता रही हूँ मैं आपको, और सुना रही हूँ इसे, पर मा, मैं कमेट कर चुकी हूँ, अब क्या करूँ, अरे रे, ये तु क्या कह रही है, गलत मत रेडी रहना, मा, तुम भी रेडी रहना, दामा जी आ रहे है, बहुत बढ़िया सेलेक्शन है, अब फामली पोंट्रेट कैसा होगा, ये भी देख लो, आपने मुझे अपने साथ लाकर यहां क्यों बिठाया है, पापा, वो मेरे लिए घर में आकर इंतिजार कर रहे होंगे, अरे, मैं ये नहीं चाहता, इसलिए यहां लेकर आया हूं, तू चुप बैट, अरे, ये अमंगल-मंगल औरती के समय, यहां कैसे आ गया, इसे यहां किसने बुलाया, इन्हें यहां मैंने बुलाया है, पापा, क्या कर दिया तुमने, चलो भाग हाथ दिखा कर बात मत करो, कल इनी हातों से मेरा पैर धोकर करने अधान करने के बाद अक्षट डालेंगे मेरे सिर पे, अक्षट मैं तेरे सर पे नहीं डालूगा, तुझे जला दूगा, सुन लो, इन दोनों की शादी हर गिस नहीं होगी, ऐसा करने से पहले, तुम्हें मे अरे यह कौन से लंग्विज है, छल मेरा हाँ चोड़े, अगर तुम ऐसा करोगे तो कैसा चलेगा, वो मेरी अकल, मेरी शेकल, मेरी परस्नालेटी पर नहीं मर मीटी है, गुरू, वो तो मेरी वोइस, वोइस पर, वायस पर मार मीटी है, गुरू, वोइस पर? आपे गेंड हाँ यह ना गीत माला लोग गीत भक्ती गीत वेस्टन सॉंग सब को चेस वाइस कंट्रोल म्यूजिक प्लेयर पर बरकर रखा जरूरत के मुताबिक सॉंग प्लिक करके उसके साथ लिप सिंग करके तू लोगों को टोपी पहनाता हा तेरे पेट पे बंदी है आईपॉड टेक पारेगी सोच ले इसके बाद तेरा धंधा भी चौपट हो जाएगा बेकारी बेकारी की तरह तु दरदर की ठोकरे खाता परेगा ने ने गुरू प्लीज रोजी रुटिक लिए सब करना हूं ऐसा मत करना इस राज को राजी रहने दो ना प्लीज जिन्दी की प्यारी है क संगीत में तो बहुती साध्णा की जरूत होती है अगर अभी से इसकी से शादी हो गई तो फिर इसकी साध्णा पूरी तरह भंग हो जाएगी ये ख्याल इसको आया है ना जरा बता दे आज के बाद हम दोनों का रिष्टा गूरू और शिशी का है तो फिर मेरे प्यार का क खाएगा अंकल जी तो फिर शादी के इरादे का क्या हुआ दिल के अर्मा बहा गए गये पांडे भाई हमारा वो बीस एकर जमीन वाला काम जोटका उसे पूरा कर दो ना भाई तुझे बैठे बैठे वही आदाया क्या चामाज हो गया अब टेंशन मतले ये बताओ कि नई मंदर का उत्सब नजदीक आ रहा है हर साल आपके दिये हुए डोनेशन से ही आज पास के दस गाओं को पुला कर पेट भर भोजन का प्रबंद आस तक करते आए हैं उस मंदर में पूटी कोड़ी नहीं देने वाला मैं मुझे मंदर में आने समना किया उसने सैंक्रों लोग मंदर का सारा रखाव हमारा ही होगा देख लीजिए का ठीक है चलो देखते हैं पर याद रहे कि ये उस परमेशन पुजारी का आखरे उत्सब होना चाहिए कर दो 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 कर दो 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 कर दो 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 इश्वर तु है इश्वर जैसे कहें जास्तावर इश्वर तु है इश्वर गंगपी लहने तुझसे हर्यानी साथ बुर्चादर जंगत लहने तुझसे नट राजवन के नित दिखाँ गभू और हम ताए तेरी बानी सुने ये ही है अलू जो चिंता पिटाए आफिर जब सार से कसमसार न मुड़ते हैं बुड़ते हैं हर विष्टा हमारी खुश्यों की दूही है बजा इन लोग का दूही है बाराजा अंबम की घर जिंसे दिल में कुंठे शुकादी मारा अंदी करमाशिक की सदा अंदी करमाशिक की दूही है बुड़ते हैं अंदी करमाशिक की दूही है बुड़ते हैं त्रिशूल ने हमें पताया माहकव क्या है शक्ति का त्रिशूल ने हमें पताया जै जै तेरी मैं करूँ सुन में बजवाना शिश दे तूँ तेरी अर्च ना करे पूढे जवाँ आंधी से सिकार तूँ आवं का पिंदरे दे अक्ति कर जाया मैं अपनी हमें पना दो हमारी खुश्यों की दूही है बदा अरे बहु यह शिवं कहीं दिखाई नहीं दे रहा कोई जरूरी काम है कहकर कल रात को ही वो विदेश चला गया है बाबुजी शिवु मुझे तुमसे खास विशे में बात करनी है बुले पापा वह बात यह है परंपरागत पीढ़ी दर पीढ़ी सदियों से हमारे हाथों से होते आया है यह प्रधान मठाधीश का कारे निर्वाह करने का इतिहास उसके देखभाल और महत्यों के बारे में तुम अच्छी तरह से परिचित हो जी हाँ बापा अन्ता आत्मा से प्राप्त होता है इसलिए बेटा मेरे बाद जेश्ठ पुत्र होने के नाते तुम्हें इस परंपरा को आगे बढ़ाना होगा यह क्या पापा आपको नहीं लगता इतना बड़ा फैसला लेने से पहले आपको मुझसे एक बार पूछना चाहिए था आपका काम जैसे आपके लिए इंपॉर्टन्ट है वैसा ही मेरा काम मेरे लिए इंपॉर्टन्ट है मैं आपका यह कार यह नहीं कर सकता पापा ये सिर्फ कार ये नहीं है, सेवा है, सदा भगवान की शरण में रहकर सेवा करने का महत्वपूर्ण कार है पापा, मेरी ये नौकरी मुझे महिने में करणों रुपए कमा कर देती है, उसे छोड़कर मैं यहाँ पर पूजा, पुरसकार, अलंकार, अभिशे करते हुए, ये तिर्थ मंगल आर्ति करते हुए, छुड़े पैसे कमा हूँ पापा वकवास बन कर बहुत हुआ, फूजा अनुष्ठान के प्रति इतनी घिरी हुई बाते कर रहा है, परमेश्वर देखो शिबू, तो जो भी काम करता है, करोनों रुपए की कमाई होती है, लिकिन ये सब सपनों का भल है लेकिन भगवान की सेवा, भल क्यों मीद किये बिना भक्ती भावना से होती है संकट निवारन करने वाले भगवान की शर्ण में जो भी आता है उसके प्रति सर्वेज जना सुखिनो भवन्तु कहकर अर्चना करने का सवभाग्य तुम्हें अपने आप मिल रहा है बेटा जो कारे तुम इस वक्त कर रहे हो वो कोई भी कर सकता है तेरे जैसा साइंटिस्ट हरे गाउं में हरे गली में मिल सकता है लेकिन गर्भ ग्रिह में भगवान को छूकर पूजा अर्चना अलंकार करने का सवभाग्य करोणों जन्मों के पुन्य भल के सुरूप ही मिलता है ऐसे शुभ अवसर को यदी तुम खो दोगे तो तुम से बड़ा मूर्खिस संसार में और कोई हो ही नहीं सकता पापा प्लीज मुझ पर ज्यादा प्रेशन मत डालिए चाहे कुछ भी हो जाए में अपना फैसला नहीं बदलने वाला पापा भगवान के लिए ऐसी बाते मत करो शिमू तुम्हारे ना कहने से तुम्हारा कोई नुकसाद नहीं होगा बेटे परंतु उर्खों से चली आ रही ये पुरानी परंपरा हमारे बउशिजों के हाथ से चली जाएगी तुम भी ऐसी बाते क्यों कर रही हो मा? आज मैं आपकी बातों में आकर गलत कदम उठा लूँगा तो कल पश्चात आप भी मुझे ही करना पड़ेगा कैसी पस्चाताप की बाते कर रहा है तू आज तू तेरी पढ़ाई, तेरी नोकरी, तेरी तरक्की, यहां तक की दो वक्त की रोटी भी तू खा रहा है, तो वो सब भगवान शिव के आशिरवात से ही है, ऐसे शिव की पूजा राधना करने से तू इंकार कर रहा है, मूर्ख पर चड़ जाओं क्या, शिवू, जिन नौ ग्रहों की पूजा करने की बात कर रहे हैं, उन नौ ग्रहों के साथ मैं अपने लैब में रोज खेलता हूं पापा, अगवान के लिए मुझे बख्ष दीजिए, बार बार एकी बात, ये पूजा, पुरसकार, धर्म, ये सब और नहीं मैं करना चाहता हूं, बेटा शिपू, बेटा शिपू, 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 है लाक्स, स़री टो डिस्टर्ब यू अन ओरॉलिडर, खान के साथ उसके पूरे गैंक को फिनिश करके तुम्हारे इंडिया जाने के पाद, यहाँ Bureau of Land Management के हिसाब से बड़े पैमाने पर फिर से ट्रक का धंदा शुरूर हो चुका है इस बार इस धंदे को किसी और ने टेक ओवर किया है उसे खत्म करने के लिए ही तुम्हें यहाँ फिर से बुलाया गया है माफिया नेटवर्क कुछ अलग तरह से काम करता है किसी और धंदे में जब नमबर एक का आदमी नीचे आता है तब ही दूसरे नमबर का आदमी उसकी जगे पर पहुंचता है लेकिन यहाँ पर इंतजार नहीं किया जाता है बलकि बंदू की नोग पर जगे हासिल की जाती है जो पहली गोली चलाता है जीत उसी की होती है इसलिए मैंने उसे बाहर निकाला और जहन्म भेज दिया खान की जगे खाली होने के बाद नेटवर्क का फिर से इतने थोड़े समय में चालू हो जाना इसका सिर्फ एक ही मतलब है कोई और है जो खान की जगे पर पहुँच चुका है यरास्बिन, युसुफ, आयशा, जफर और नुरू ये लोग हर महीने पचास से साट टन ड्रग्स अवान उल्ला खान से खरीदा करते थे हमें उन्हें ढूंड़ना होगा और उनका सफाय करना होगा कि प्रू प्रू इंच से खरीदा करना झाल ये खरीदा करना है हरे, अब तक तो आप स्नान, शाम की आरती, पूजा सब खतम करके मंदिर के लिए निकल जाते थे आज क्या हुआ जी, आप इतनी देर तक सोए हैं हम, शिबु ने आपकी बात नहीं मानी, इसलिए आप परिशान मत होईए आपके बाद शिबु का प्रसाद देने वाला कोई नहीं है, तो क्या हुआ शिबु अपने भब्तों के लिए खुद ही अपना रास्ता निकालेगा हम, मैं कब से बोले जा रहे हूँ, लेकिन आप जवाब ही नहीं दे रहे, क्या हुआ है आपको एजी, सुनिए, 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 सुनिए न, शिबु रुट्रा शरीर से मुक्धु आचियु आत्मा तेरी अर्प्रस्थान कर चुका है उसे तुट्यू मुक्ते दिना मा, मैं आज वापस जा रहा हूँ, मा यहां की सारी विधी संपन करने के बाद तुम भी मेरे पास आ जाना, मा पापा नहीं रहे, तो तुम यहां रहकर क्या करोगी, मा दद्दो, आप इन्हें समझाते क्यों नहीं अगर मा मेरे पास आ जाएंगी, तो इन्हें अपने दुखदर्द से छुटकारा मिल जाएगा हमारी सोच जैसे अगर सब कुछ होता, तो दर्द से हर किसी को छुटकारा मिलता संसार में हर कोई हसी-खुशी के साथ जीवन बिताता ये सब कुछ छोड़कर तुमारे साथ हाना हमारे लिए बिलकुल मुम्किन नहीं इतने सालों तक यहार है, हम इस मंदिर और जैगे को नहीं छोड़ सकते हैं यहीं हमारा स्तित्व है, तेरे पिता को गुजरे हुए अभी तीन दिम भी नहीं हुए और तु अपने फर्ज को छोड़कर जाने की तैयारी कर रहा है वहाँ सैटलाइट लॉंच होने वाला है दद्दू, मेरा जाना जरूरी है देखो बेटा, पिता के वचन का पालन करने के लिए वनमे गय श्री राम जी जैसा तो तु नहीं बन सकता माता पिता को कंधे पर ले जाने वाला श्रमन कुमार जैसा महान बेटा भी तो तु नहीं बन सकता बेटर है कि तु चला ही जाए हरे सुनो भाई आपके लिए खुशकाबरी है वर्षों से जो आपका दुश्मन बना बैठा था वो परमेश्वर पुजारी सीधर कहना चला गया इतना ही नहीं उसके बाद उसका उत्राधिकारी बेटा ये कहकर विदेश चला गया कि मुझे जमेले में नहीं पढ़ना है इतना अच्छा मौका हमें अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहिए छी लेना चाहिए उससे तेरे माथे पर लगाया हुआ मेरा ये भस्म मेरी किसमत में लिखी हुई मंदिर की वो जमीन मुझे वापस ला कर देगा आज के बाद उस मंदिर का यही उत्तराधिकारी है और यही वारिश में हमसे ऐसा क्या अपराध हो गया जिसके लिए तुम हमें ऐसी सजा दे रहे हो सदियो सदियो से काल भैरभ बने हुए हो हम श्रद्धा से तुम्हारी सेवा करते आरे और तुम्हें जरा भी चिंता नहीं तुम हमसे ये अपनी सेवा का सवभागे क्यों छीन रहे हो बताओ भगवन बताओ अब तुम ही हमें कोई रास्ता दिखाओ पसवड़ना का सबस्क्राओ से बियुद्धा 봤ब अधवनास थैवयदा स्षती ञातृ नहीं स्मिखश योज़न कार्णत थैवंधाब के विसें आत्मनास थैवयदा स्षत्यी एपने अंधिश प्सवें इतार थैवयदा थैवयदा स्षत्ये पसवड़ना हॉ... झाल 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 ये तुम लोग क्या करने जा रहे हैं? पिछले चार सालों से इसी मंदिर में सहायक पुजारी बनकर सेवा करने वाले पुजारी को हम मठाधीश की कुरसी पर बैठाने जा रहे हैं असांब हो! वोकार इनके वन्षोजोगा है! पुराने मठाधीश का पुत्र हुआ तो क्या हुआ? हम इससे अपना मठाधीश नहीं मानते! इसमें उस पद के लिए कोई योगिता है क्या? मैं ही अगला वार इसमु ऐसा कोई तावा ठोकने के लिए! ये कोई तुमारे पूरवजों की जागिर नहीं है! सिर्फ जागिर की बात होती तो मैं उसे छोड़ देता है! ये अस्तित्व की बात है! हमारे पूरवचों का अस्तित्व उस स्थान में बैठने के लिए तेरी क्या उकाद है? तुझ में क्या योगिता है? तब यह क्या जानना है पूछा हो ऐसा क्या? भुरू जी, सारी जनता के सामने ये परिक्षा हो जाए अभी की अभी फैसला हो जाएगा हाँ हमारे धर्म में देवाले मतलब एक सशक्त विवस्था है यहां सिर्फ विश्वास पर ही सब कुछ नहीं चलता मुख्य द्वार से लेकर गर्व ग्रिह तक हमारे कुल देवता से लेकर अंतिम पंक्ती तक पग पग पर नियम शास्त्र का अंश होता है देविये शक्ती को केंद्रीत करने के लिए सिर्फ मान लेने या भावना को पालना ही काफी नहीं होता उसके लिए रिशियों के दिये हुए ग्यान की प्राप्ती होनी चाहिए अर्चना करने वाले के प्राथना अगर सही है तो तबेले का पत्थर भी शिव बन जाता है लेकिन पूजा में अगर रत्ती भर भी चूख हो तो शिव को शिला बनते देर नहीं लगती संसार के मोह माया में भटके हुए तुम हजारों साल का इतिहास रचने वाले इस मंदिर में किस तरह मठाधीश का कारे समालोगे मैंने आज तक ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे हमारे धर्म को चोट पहुचे स्वधर में निध्रम श्रया ऐसा गीता में दिखा है नित्य अनुष्ठान और पूजा अर्चना में किसी तरह की कोई चूक नहीं होगी ये वचन में देता हूँ खुशी की बात है तुम्हें शास्त्रों का ज्यान ही नहीं है फिर तुम मठाधेश का कारे कैसे कर पाओगे भागवत गीता में श्री कृष्ण ने कहा है तस्माज शास्त्रम प्रमानांते वर्तते कामकारता हंता ये चौद्वे अध्याय में कहा है उन्होंने शास्त्रों की ज्यान के बिना मन मुताबिक उसका उचरन नहीं करना चाहिए ऐसा श्री कृष्ण ने कहा है क्या ये पता है तुम्हें ये चौद्वे अध्याय में नहीं बल्कि सोल्वे अध्याय का तेस्वा श्लोग है एच्चा शास्त्र विद्धी मुतसंजे वर्तते काम करतह नससित्य मवापनोती नसुखम नपरांगतम कहकर शास्त्र के विधान को छोड़कर जो कोई अपनी अच्छानुसार पाठ करेगा उन्हें सिध्धी प्राप्त नहीं होगी, सुख प्राप्त नहीं होगा और नहीं परमगती प्राप्त होगी इसका अतात पर ये ही है अब सुनिए चौवीसमा श्लोग इसका आर्थ है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए शास्त्र के आधार पर इसका निणे होना चाहिए अपनी स्विधायतु कोई भी अनुचित कार्यन नहीं करना चाहिए गीता में भगवान ने इसी सत्य को प्रतिपादित किया है वो सब तो चीक है सही कर्मों को कौन सा धर्म शास्तर प्रमाडित करता है क्या तुम्हें पता है उस शास्तर में विशेश तीन विधिया है निगम, आगम, स्मृति निगम का मतलब है वेद आगम का मतलब है धर्म शास्तर स्वरती का मतलब है मंत्र तंत्र विज्ञान, सारे कर्मों का निर्मान प्रतिस्थापना आर्चना सारे विधिविदान आगम शास्र के अनुसार ही होने चाहिए निगम मंत्रों का उच्चारण अगम जैसा ही होना चाहिए जिस कार्य का निर्माण अगम शास्त्र के अनुसार हुआ है उसी विधान के अनुसार पूजा अर्चना होनी चाहिए हमारा देवाले शिवाले के अनुसार ही बनाया गया है और हमारे शिवाले मुख्यतह 28 प्रकार के होते हैं कारण कामिका योग चित्य, दीप, सुक्ष्व, सहर्शरा, आधी-आधी हमारा मंदिर कारण कामिका पध्धती से बना है उसके लिए माता की आराध्रा और श्री चक्र की स्तुती श्री विध्या के संप्रदाय के अनुसार ही होनी चाहिए श्यव के अनुसार पंच ब्रह्मा मतलब कौन है? श्यव का पंच मुख भी पंच ब्रह्मा है उनके नाम है सद्य जोता, वामदेव, अगोर, तत्पुरुशा ईशान और इन पाँच मुखों से ही न, म, शी, वा, य, नमशिवाय से ही पंच अक्षर मंत्र उत्पन हुआ है इन पाँच मुखों को जैतनी देने वारा शिव ही पंच मुख होकर संसार का नायक है अच्छी बात है, और एक छोटा सा प्रश्न, शिवम राज कोन है? कोई कले नहीं, किसी का वद नहीं, असत्य वचन नहीं, कोई एहंकार नहीं, किसी का उपवहास नहीं, स्वयम की प्रशंसा नहीं, औरों का अपमान नहीं, यही आत्मशुद्धी है, यही भैरव की सिद्धी है और यही है परम्पता परमात्मा की अम्रित्वन। ब्राह्मन कुल में पैदा होने वाले और भेदभाव का तिरसकार करने वाले सब में समानता लाने वाले बार्वी शतापती में पैदा हुए वस्वाराजी के बारे में ही आप पूछ रहे थे क्या। बिल्कुल, सनातन धर्म ने ही मूर्ति को पूजने के प्रथा की शुरुवात की थी, तब से शिव के आगे बैठे हुए है नंदी महाराज, उसके बारे में बताए। धर्म का शद्धा से पालन करने पर ही श्वर प्राप्त होता है। नंदी महाराज के दर्शल के बाद ही शिव की पूजा होनी चाहिए। धर्म का रक्षक ही भगवान है। भगवान को देखकर सत्य आचरन करना ही धर्म है। शिव पर द्रिष्टी रखने वाला भक्त आनंस् और वो आनंस्वरोप ही लंडी महाराज है। मानता ह। भस्म धार्र तीन रेखाओं में ही क्यों होता है। उसे आडा कीचने का कारण जा है। अगिनी सारा भास्म वक्षव को प्रकाश स्वरो पापकी नाश करने वाली ये भास्म ओमकार में आकार ओमकार वकारों को रिगवेद साथ ये जुरुवेद और सामवेद को ब्रह्मा विष्टु महेश्वर जी का प्रतीक मान कर भस्म की तीन रेखाय माथे पर लगाई जाती है माथे की लिखावट को शुब बना कर उसे परिवर्तित करने की शक्ती भस्म में होती है आने वाले संकट का संकेत होता है ललाट की रेखाओं के अनुसार ही भस्म को भी आडे रूप में लगाया जाता है कि अनुसार ही रूप में लगाया जाता है कि अनुसार ही रूप में लगाया जाता है कि अनुसार ही रूप में लगाया जाता है शिवम बेटा हाँ माँ मेरा जनम सार्थक हो गया बेटा बड़े बड़े विद्वान लोगों के पूछे गए सवाल करती थी तब मैं तुम्हारी हर बात सुनता था जब मैं तुम्हारी गूद में बैठता था उस समय तुम्हारी सुनाई हमारे पूर्वजों का वो मंदिर हमारे लिए अमूल्य धरोर है और शिव की सेवा ही हमारा धर्व है अगर कोई छल कपट से उससे चीन्य का प्रियास करेगा तो मैं ऐसा कदाचित नहीं होने दूँगा शिवम बेठा इस घर का बड़ा बेठा बनकर हमारे वन्ष का ही नहीं बलकि तुमने परंपरा की भी रक्षा की है पित्रों को हर वर्ष पिंडदान करने से कहते हैं उन्हें मोक्ष की प्राप्ती होती है नहीं आज तुमने भगवान की सेवा के लिए हाथ आगे बढ़ाया है न इसलिए आज उन सभी आत्माओं को सच में शांती मिली होगी तेरा पिता कहता था तेरे कतम कहीं पर भी नहीं टिकते हैं लेकिन आज उस भगवान की चरण में तुझे सदा के लिए स्थान प्राप्त हुआ उस शिवा के पास आज तक एक ही नंदी था लेकिन आज के बाद दो दो नंदी है तू दूसरा नंदी है बेटा, तू दूसरा नंदी है हम लोग क्या-क्या सोचे थे, क्या-क्या प्लान बनाये थे सब का सत्यानाश हो गया बिना वारिस के मठाधीश की जगह पर आपने अपने आदमी को बैठाना चाहा तो वो भी मिट्टी पलीद हो गई को लेल से निकला पत्थर निशाने पर लगे तो ही किसीने ताली बचा कर सारे पंच्चियों को खेट से उड़ा दिया अब उसे नहीं जीना है उसे जीने का अधिकार नहीं है कुछ ऐसा करो कि वो खुद इस पद को छोड़ कर चला जाए भाप को टेंशन लेने की जरूरत नहीं उसके बाप के मुँ में मिट्टी हमी लोगों ने डाला है मंदिर की चावी, गर्बग्री की चावी, खजाने की चावी, सेवा सतकार से लेकर भगवान की आभूशन तक का हम लोगों ने डुप्लिकेट बना रखा इस हाथ से निकाल कर इस हाथ में रख दिये, तो सब खत्म मंदिर के तमाम जागीर और जिवरात के मालिक हमी है, हमी है मालिक भूद्दाद निदेशों में घुमने वाला शिवम राज इतना बड़ा विद्वान होगा, ये बात मैंने कभी सपने में भी नहीं सोची थी जो भी हो, अभी हमें थोड़ा सत्रक रहने की जरूरत है, वरना पासा कहीं उल्टा ना पड़ जाए, जब तक परमेश्वर पुजारी जिंदा था, तब तक हम मैंसे किसी को भी चैंसे नहीं रहने दिया, उसके मरने के बाद ऐसा लगता है चोरों ने CCTV कैमरा ही चुरा लि है, बिल्कुल, किसने कितनी चोरी की है और कहा कहा हाथ मारा है, अकाउंट्स देखने के बाद सब पता चल किया है, अरे रे रे रे, भगवान के अकाउंट में बैमानी करने वाले की आखे चली जाती है, जो इश्वर को धोका देता है गुरू जी, उसके शरीर का एक भी इ पैसों को भी नहीं चुआ मैंने, बिल्कुल, तुम्हें पैसों को नहीं चुआ, लेकिन रूपियों को निगला है, वो भी करोडों रूपय है, तुम कहना है क्या चाहते हो, हम लोग अकाउंट्स में एक पाई का हिसाब रखते हैं, अकाउंट्स क्या मैं तुम्हें है अकाउंट में तुम लोगों ने लिखा है साढसे तीन करोड में तुम लोगों ने जूट बोल कर आप मैं टुम्हार करना धन्या तुम्हार में घुरता हू था रिखा लिखाए दूम्हाव गरोज दीष रुजी करोट को मिला कर होता है 30 करोड रुपिया थेखिया हम जब तक ये मेरे कंधे पर है मैं भगवान का पुजारी हूं लेकिन अगर मैंने इस अस्त्र को कमर से कस लिया तीस करोड तीस दिनों में चुका दो ऐसा हम सबको धमकी देकर गया है वो फुशिया मनाओ की अब तक वो सिर्फ एकाउंट की फाइले देख रहा है अगर उसने हमारी पुरानी फाइले खोल दीना तो हम तीनों जन्द हर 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 महादेव के पास पहुंच जाएंगे अभी अभी तो उसने भागवा कपरे कंधे पे डाला ही है पाताल चले जाए तो भी नहीं छोड़ने वाला है वो हमारी भणाई इसी में है कि हम टाइम पे पैसा ला उटा दे हैं तुमारा दिमाग खराब हो गया है क्या पहले तुशान से कहता था हम इन्वेस्ट करेंगे उस से हम करोडो कमाएंगे बड़े बड़े कॉंपलेक्स बनाएंगे इसलिए हमने सारे पैसे इन्वेस्ट कर दिये नहीं दिये तो वो क्या भिगाड लेगा उसे उसके बाप के पास भेज दिये तो अपने चेले लोगों को खंबा पिला कर छोड़ दूँगा और चेखने के लिए उसे पेश करूँगा तो मेरे चेले लोग उसकी बस हड्डियों का टुकडा छोड़ेंगे और डियों का टुकडाई चाले हुआ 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 हु अच portfolio सब्सक्राम ओनंगे प्रवादी शेले प्रवादा! की तो ये वे बामी तोठी जाननी जानने थे उन्या कि बडिवान नहीं देपा है कि अाया को लुख है नगार्वे लिटब टु टुु मैंने जई घए एल गार सल को आतो पके लुजर को चुफουμε कतार स्याहिウूख परोजस अपकान बर्हारी words कि बड़ी बड़ी बाते करता था क्या कर लिया तुने क्या किया वापस आ गया अब देख लिया ये काम तुम जैसे चिंदी चोरों के बस का नहीं है इसके लिए तो किसी बड़े गिरों को सुपारी देनी ही पड़ेगी कि फर्म पूरा चेक हो गया क्या है हो गया भाई सामने से में कंफर्मेशन में मिल गया है अमाउंट का क्या हुआ ट्रांसफर करें भाई ओके मुनीर का है देखा सौ साल तक नहीं मरेगा ये मुंबई से एक डील मिला है भाई एक पुजारी के लिए इस तरह की चिलर डील में हाथ नहीं डालने का कितनी बार समझा है मैंने करोडो का डील है भाई एक पुजारी को टपकानी के लिए करोणो रुपे की डील इसलिए उसका फोटो फैक्स करने को कहा है इंट्रेस्टिंग स्नेक जाके ज़रा चक करो फैक्स आया है क्या इस काम को करने के लिए मैं खुद ही जाऊंगा एक पुजारी को मारने के लिए हमारे दंदे में पहली बार करोडो की सुपारी मिली है मिशाना चुपना नहीं चाहिए मिशाना सीधे उसके सर पर लगाना जरा हम भी तो देखें ये करोडो की चीज़ है कौन मिशाना मिशाना नहीं हुए कि एक उड़ा को देखें वापस आजाओ रे वापस आजाओ रे वापस आजाओ वापस आजाओ भूजो अभी। झाल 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 तुष्ण चेनल थिक्टार थम्सन वैरिज्चुंपन विष्रूंखदीच्ष्ण चेनल थिक्टार थम्सन वैरिज्चुंपन विष्रूंखदीच्ष्ण तुष्ण चेनल थिक्टार थम्सन वैरिज्चुंपन विष्रूंखदीच्ष्ण कर्षक्वन विष्रूंखदीच्ष्ण मेरे बर्मा, ना तड़बा, इंतजार है बस तेरा, नजर मिला, दिल चुरा, तो बेश कीमती ही रा मिला है मौका, मार ले चौका, ना देना मुझे धोका, हुई दिवानी, शुरू कहानी, कर तुझे है किसने रोका डैड मॉम को भूला दिया, भाई का रास्ता मोड दिया, बॉइफ्रेंड को छोड दिया, सबसे रिष्टा तोड दिया अब ढूनों मैं नौटी बॉइस को, दिल मांगे बस डर्टी बॉइस को पाईडिंग सिनेमा भूला दिया, लब स्टोडी को मूड दिया, ट्रेजेडी को छोड दिया, फंसे रिष्टा तोड दिया अब देखूं बस होड़ी सेनिमा दिल मांगे बस तोड़ी सेनिमा मस्त मस्त मुन्ना हट हट मुन्ना मैं बनी हूँ तेरे लिए मुझे कोई चुन्ना देखो मेरे लटके दिखाऊं मैं जटके आजा मेरे जंग तु भी कर ले तो न तो न मेरी एका दिल अदा कर दे तुझको मुझे पे फिदा होटो का रस जिसे पिलाओं गर्हा भी बन जाए घोड़ा तु मेरा मजनूर मैं तेरी लैला कर देगी तुझ पे जादू ऐसी है मेरे खुश्बू तेरी मस्त जवानी से आजा राजा खेल तू मुझे में हैं सोफवे का नशा पीएगा वो पाएगा सदा और कुट हुआ पूरा ना फेस्बूक के पीछे जमाना क्विटर ना आए चला ना वाजब फे मारे सबकाना इससे बहतर है डेटिंग कर लो फिर उसे बाहों में भर लो डैड मॉम को भुला दिया भाई का रास्ता मोड दिया बॉइफ्रेंड को छोड दिया सबसे रिष्टा तोड दिया नजरे दिला दिल चुरा तो बेश कीमती हीरा दिला है वाका मारे ले चौका ना देना मुझे धोका बुई दिवानी शुरू कहाणी कर तुझे है किसने रोगवा शेक व्रेट डांस नहीं पता भारत नाट्यम में हुई खता कुछी फूली पॉलिंग है बैली सालसा नहीं आता खोल बजा शोल बचा फिर मेरा जलबा देखतू सबको पीछे छोड़ दू हर कोही ताली बजाए कमर को यूं मटकाऊ जवा दिनों की मैं हूँ अर्दू आज जा मेरे दू भीरों बरू मुझसा ना कोही तू जा करेगा दू मेरी बुजा तुनिया रारी सम्फूल जा मेरे रंग में तू घुल जा कर ले मुझसे तू दिल नारी मुझको प्यारी तेरी आरी डैन माम को भुला दिया, भाई का रास्ता मोड दिया, बॉइफ्रेंग को छोड दिया, सबसे रिष्टा तोड दिया मुझे सिर्फ ले जाने का इरादा है, या फिर खरीदने के इरादे से आए हो तुम इरादा जो भी हो, अगर नहीं मानी तो उठा कर ले जाओंगा स्टाफ बना कर रखोगे, या अपने दिल में बसने का मौका दोगी मेरे दिल में पैसे रहते हैं, चाहो तुम के साथ खेल सकती है बोले, चिल्लर में खेलोगी या लाखों में ऐसा क्या काम करते हो, जो इतनी कमाई है लोगों की जिन्दगी का सौधा करता हूँ, तुम नहीं समझागी क्यों? स्नेक, तुम मुझे बहुत अच्छी लगी मैं तुम से कुछ नहीं चुपाऊंगा क्याः क्या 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 अच्छी नहीं कंध्यों गाऊन मैं फोल फोल नहीं है यह क्या इज्साए यह यहीं यह ह sacrificantको फोल लोगो भल भल बोल्ल बॉल्ड। शिक्स सेंस है। नहीं, फिक्स सेंस है। अब कौन आएगा बताओगी। समीर। नौ बेबी। खुश्वनत आएगा। ग्राउंड पर प्लेयर्स मेरे कहने के मुताबिक ही आते हैं। वन बॉल तो गो, शिक्स रंस तो इन, लास्ट विकेंड.. वाउ। कम आन बेबे। यू टेल मे वन थेंग, इस मैच फिक्सिंग में, तुम कितना पैसा कमा लेते हो। मैं गेम फिक्स करता हूं पैसा कमाने के लिए। पब्लिक को उलू बननाने के लिए। और मेरे लिए पैसा टीम जीती है तो पुरा देश सेलिबरेट करता है और हार गए तो सभी मूँ लटका ले थे और इस्पेशली ये जो इंडियन प्लेयर्स है ना उन लोगों को हार्ड कैश नहीं चाहिए और थ्रेटनिंग कॉल्स भी नहीं चाहिए उनके होटल के रूम मे चीर गर्ल्स को भेज कर उसका हम फुटेज बनाते हैं और फिर सारे प्लेयर्स हमारे इशारों पर नासते हैं क्योंकि इंडिया ने ही मेरे सिटिजन शिप को कैंसल किया है इसलिए मेरी खौहिश है कि वहाँ का हर सिटिजन टेंशन डिप्रेशन और सेप्रेशन की आग में चलता रहे पूरे देश भर में असली नकली के फर्क ना हुने वाले फेक करेंसीज चलने चाहिए पूरे इंडिया की आर्थिक स्थिती को मुझे चिन भिन करना है देश का हर एक इंसान पैसे पैसे के लिए मोहताज बन जाए वांडरफुल प्लान डोंट वरी तुम्हारी खातिर उस देश के खातिर में कुछ भी करने के लिए तेयर है है जाए गैजट अन्ग कंप्लीट नेटवर्क और फोल पॉल्स का सारा डीटेल सिसार्ड डिस्क पे है बाद में फोल करता हूं मुझे क्या करना होगा उसका फ्यूचर प्लान क्या है उसे किस तरह एक्स्क्यूट कने वाला है यह जान लो कली उसे और उसकी सारी गैंग को मेरी बताई हुई जगह पर ले आना ओके ओके बाई टेक केर ओके बाई मैं वैसा ही करूंगी जैसा तुमने कहा है भाई लास्ट मंस सिर्फ नौर्ट जोन का ही काम हुआ था सिर्फ दो सो क्रोड की रेवनियू जन्रेट हो पाई भाई इतना कम होने के बावजूर इस महीने का कंसाइन्मन अभी तक नहीं आया है सैम्यूल इब्राहिम शेट्री वाहिद आब तक किसी ने भी कॉंटेक्ट नहीं किया है भाई इसकी वजए अंडर वर्ल में अलेक्जेंडर नाम के एक नए बंदे ने एंट्री लिया है वो कहां से आया पहले क्या करता था उसकी पहचान क्या है ये किसी को नहीं पता वो बहुत बड़ा खिलाडी है जो काम किसी के बसका नहीं उसमें वो बेजिजग हांट डालता है फर्स्ट टाइम मिडेलिस्ट साउधिस्ट वेस्टन माफिया इटालियन माफिया सबको उसने खुश रखा हुआ है टनों के हिसाब से माल सप्लाई कर रहा है वो भी कम रेट मे शॉर्ट कट में लॉंग टम की प्लैनिंग कर रहा है भाई वो मार्केट को एकदम सस्ता करके हमें हफ्ता देने वालों को भी उसने अपने कबजे में करने का प्लैन बनाया भाई कल अगर उसका डील ओके हो गया तो भाई हम लोग मुश्किल में आ जाएंगे अब तक जितने नेटवर्क को तुम इस्टैब्रिश करते आये हो वो उसे अपने कबजे में ले लेगा उससे ऐसा मौका मत दो भाई मैं ही उसे जाकर भून देता हूं तुम्हें जाने की अब देता हूं जुम्हें पुम्हें जुम्हें देता हूं लेगा से शेमा फिर्णी और हमें लेगा तर्ण कर खी जबए देता हुआ है वे ने विल देता हरते हुआ है कर दो कर दो कर दो माल तुमने सप्लाइ कर दिया है ना अब चलो निकलो यहां से ओ जाने के लिए बहुत तक्लिफ हो रही है तो लो यहीं पेमेंट है रास्ते के खर्चे के लिए मेरे दिये वे माल के लिए और रास्ते के खर्चे के लिए यह कॉइन बहुत कॉस्ली है थोड़ा सा चीप चाहिए था मुझे और सबसे सस्तिक तुम झाल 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 मैं उससे मिलना चाहता हूँ मुझे उसे एक बार देखना है मीटिंग फिक्स करो झाल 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 अलेक्स, अलेक्जेंजर, हाँ, मैं सोच रहा था तू को इट्रेलियन, अमेरिकन या फिर ब्रेजिलियन होगा, उस दिन तू फिक्स किये हुए टाइम पर नहीं पहुचा, उसी वक्त मैं समझ गया, कि तू पक्का 99% इंडियन है, तुझ जैसे परदोसी लोग टाइम को फॉलो करते हैं, और हम जैसे इंडियन को टाइम फॉलो करता है, रियल डॉन को देखने के लिए तू दस मिनिट पहले आया है, जरा अपनी गड़ी तू देख ले, एक छोटे मोटे गैंग को मार दिया तो अपने आपको बहुत बड़ा डॉन मत समझ, हाँ, इस माफिया नाम के सागर में कितनी ही मचलिय लेकिन इन सब के बीच खतरनाक शार्क मैं ही हूँ, फिर भी तेरी हिम्मत की दाद दिनी होगी, इस डॉन को देखने के लिए तू अ मैं खुद एक हथियार से कम नहीं हूँ, तो मुझे गण की क्या जरूरत? पुलिस? तो वो हमसे उलशने आ गई, हम दोनों में से जो बच निकलेगा वही कहलाएगा रियल डॉल, एसकेप! एक व्र प्रमिल रचि मुई उल दिल देरेक! एक वही के वही कि अप्रमिल की एक वाईएगा प्रमिल की दो लेखने की कर दोईएगा आफ़! एाद म कोड़ने अज grass लेगिस अएएएएएए लग डाद मन अज challenging, झाद में भीक लेगिस inAYa-an, लेगि ये वाद मन 960 अएएएएएएएएएएए ंएएएएएएएएएएएए verstehen , फ्रिक क्यात्ician ए्रुञब थे है, गम मेड़ और्म और राह्योग कम प्ररें क救ण्य迎 कम प्रिक कि एाज़ को खारंनों कि एसे प्याज़ कर दिर दो दो निए एकर दोड़िया कि विलिए भार हुआ है 1993 मुंबई अटक 1998 कुईम तूर में सीरियल ब्लास्ट 2000 में रेड फॉर्ट 2001 पारलिमेंट पर अटक 2002 अक्षर्दाम डेली 2003 वन्स अगैन मुंबई अटक 2006 वारानसी ब्लास्ट 2008 ट्वैटिस्क इलैवन इस तरह से पिछले पच्छी सालों से हमारे देश पर ही ऐसे अटक पर अटक क्यों होते जा रहे हैं ये सब सिर्फ पिछले पच्ची सालों से नहीं हो रहा है बलकि पिछले हजारों से हमारे देश पर आक्मन होते आ रहे हैं पिछले दिनों हमारे देश पर जो हमला हुआ था उसके पीषे आमान उल्ला खान का हाथ है सर वो माफिया का खेल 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 रहा है तो हमें भी माफिया का खेलना चाहिए टेरिरिजम का आंसर टेरिरिजम ही है No arrest, no judgment, no VIP treatment Early full and final settlement, सर उस तिन तुमने खान को शूट करने के बाद उसके गांग के बच्चे हुए लोग तुमे कहां मिलेंगी ये इंफरमेशन मेंने तुमें दी उन समको फिनिश करने के बाद तुम इंडिया लोटाए मैं भी निकलने के बारे में सोच ही रही थी कि तभी मुझे मुनीर मिला और बरलीन रोम ले गया वहाँ खान को दफनाने की तयारी चल रही थी सबसे शौकिंग बात तो ये हुई कि मेरे सामने अमनुला खान की डेट बोडी पड़ी होई थी और उस डेट बोड़ी पर अमनुला खान ही फूल चड़ा रहा था तुमने जिससे मारा वो उसका डुपलिकेट था मैंने तुम्हें ये बताने के पूरी कोशिश की बच इडिन्ट हैपन वो मर गया ये खबर बिल्कुल एक आग की तरह पहल गई उसे हर कीमत पर अपनी मौत का बदला लेना था वो तुम्हें माफ करने के मूड में बिल्कुल नहीं था उसके दिल में बदले की आग बढ़ती जा रही थी वो दुनिया के हर कोने में तुम्हें डून रहा था उसका सिफ एक ही मकसद था तुम्हारी मौत कुछ दिनों के बाद उसे बिहारी गैंग से किसी को मारने की करोडों की सुपारी थी उनकी भेजे हुए पैक्स को देखकर मैं पूरी तरह शॉक्ट हो गए प्रीस्ट के गेट अप में वो तुम नहीं थे या कोई और ये मैं नहीं समझ पाई एक पल के लिए ऐसा लगा प्रीस्ट का गेट अप शायद कैसे मिशन के लिए तुमने चेंज किया हो मैं पूरी तरह कनफ्यूस थी मैं किसी को फोन नहीं कर पाई मैं पूरी तरह मजबूर थी मुझे उस वक्त सिर्फ एक ही चीज सूजी कि उन्हें किसी भी हाल में तुम्हारी तस्वीर नहीं मिलनी चाहिए फाइनली मुनीर तुम्हें मारने के लिए इंडिया आ रहा है जैसे ही ये बात मुझे पता चाहिए मैं किसी तरह वहां से निकल भागी और तुम तक पहुचकर तुम्हें बचाना मेरा मिशन बन गया इस इनकंप्लीट ऑपरेशन को कैसे कंप्लीट करोगे इसे आपको ही कंडिन्यू करना पड़ेगा सर ये तुम क्या कह रहे हो दर असल बात ये है सर पिताजी के सौरगवास के बाद मंदिर की सारी जिम्मेदारी मेरे कंदों पर आगई है लेकिन ये भी तो तुम्हारी जिम्मेदारी है हाँ बिल्कुल है सर इस काम का चुनाओ मैंने अपनी मर्जी से किया था लेकिन मंदिर का काम मुझे अपने आप मिला है सीक्रेट इन्फोमेशन और काउंटन टेरर अटेक में तुम कितने एक्सबर्ट हो ये सब अच्छी तरह से जानते हैं तुमने गिव अप कर दिया तो इस आपरेशन को कंप्लीट कौन करेगा मैं नहीं हूँ तो क्या हुआ सर इस काम को पूरा करने के लिए यहाँ पर एक से बढ़कर एक आफिसर है लेकिन वहां मेरे सिवा कोई नहीं है सर मैंने अपने घरवालों से वादा किया है उन्हें प्रॉमिस किया है अपना बचा हुआ जीवन मंदिर को समर्पित कर दूँगा क्योंकि हमारे पूर्वजों का वो मंदिर सदियों पुराना है जिसके हिफाज़त बहुत जरूरी है सर I am very sorry to resign from my job, sir नमस्ते अरे कैसे हो शर्मा जी? घर में सब कुशलमंगर? सब भी लोग ठीक हैं आपका पोता रॉका एजेंट है ये सुन्द कर बड़ी थूशी है ये वीजे बाबुजी मैडम जी, नमस्ते आपके पोती के बारे में आपको पहले से पता था? अरे नहीं, लेकिन वो जो भी करता है अच्छा ही करता है वो घर पे है क्या? मुझे उनसे मिलना था वो उपर है, तुम्हारा इंतसार कर रहा है जाओ मिलो जे, ठीक है सर, मुझे आपको कुछ बहुत ही जरूरी बातें बतानी है जरूर बताए सर आप रिजाइन करके आये हैं, मुझे ये बात पता चली है लेकिन उसे एकसेप्ट ना किया जाए मैंने बड़े अधिकारियों से असार रेक्वेस्ट किया है उसका कारण ये है कि आजकल जो क्राइम चल रहा है, उसे हम लोग कंट्रोल करने की बहुत कोशिश कर रहे है लेकिन कामयाभी नहीं मिल रही है सिर्फ इतना ही नहीं इस मंदिर की जमीन पूरे सौ एकर तक फैली हुई है और इस पवित्र जमीन पर चंदन के लकणियों के स्मगलिंग हो रही है ऐसा कंट्रेंड आपके फिता जी ने दिया था जो अभी तक पेंडिंग पड़ी हुई है सर इस सारे काम के पीछे भूतनात का हाथ है सर उसकी पहुँच सेंट्रल तक होने की वज़़से हम उसका कुछ भी नहीं बिगार पा रहे हैं सर आपने जिस तरह से इंटरनेशनल माफिया को धूल चटाया है उसी तरह से इस केस को भी हैंडल करेंगे तो हमारे डिपार्टमेंट को भी हिम्मत मिलेगी सर आप एक काम कीजिए इस ओपरेशन के लिए मुझे दस अच्छे काबिल आफिसर्स दे दीजिए आगे क्या करना यह मैं देखता हूँ आप मेंगे काबिल नहाई आप एक का मैंगे आयाँ ! एक काफ इस है immigration कर ले ? एक बादेखते है ईंटेपन का झाफन का चरही एक रो औाम है एक दो आपक हो माँ उसी हो पैके तुम्हारी एतनी हिंपात, देवस्थानों पर कबजा वो भी मेरे हुते वे, देवस्थान पर नजर डालोगे इधर देखो, इधर देखो, जहाँ देखो, जहाँ देखो इधर देखो, इधर देखो, जहाँ देखो मेरा निजलबा यहाँ पुछो बहाँ पुछो, पूरे शहर में है तुम मेरा ही चाठ्चा मेरी जवानी में ठारे हलक, सुझी आले ले बशा यह उझी कुईन को जोना देखने को सित्वी बने तर्षा मिनिस्टर साप तुझे छोड़ेंगे नहीं अब एक घंटे के अंदर तेरा वही मिनिस्टर इनी सलाखो के पीछे रहेगा जल जा अंदर झाल जाड़ी पकड़ के रास्ता हटक के उड़के यहाँ वह भुझे सारे मुटे हैं लगते गुटे मैं अकेनी चपा कले सारे मेरे पुझे आशिक वने सारे सारे में लगते यहाँ भुझे वह भुझे रह पुझे रहाँ झाल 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 माथे पर भस्म लगा कर इस भूत नाग की जॉकर्ट ट्राइब पर आखिर तू पहुंची गया इसके टुकडे टुकडे कर दो दूसरों के माथों पर भस्म देख कर तेरे तन बदन में आग लग जाती हैं नो ले जाओ इसे इतने बर्सों से गवन किया हुआ करोड़ों रुपिया चांदी सोना ही ने जवारा सब लाकर हम फिर से मंद्रिये खजाने में जमा कर देंगे हमें अरेस्ट करके हमारी बेज़ेदी ना करो माही बाहरा तुम लोग आस्तीम के साप हो देवालाई की बदनामी ना हो इसलिए इस बार तुम पर कोई कारवाई नहीं कर रहा हूँ बहतर होगा यह गाउं छुड़ों पूरे पांच घंड से मैं तुम्हारा यहीं इंतजार कर रहा हूँ कहा गई थी स्नेक हाइस्ट टडिस के लिए इंडिया आई हुए तीन सो जिहादी स्टूड़न्स के रहने का इंतजाम करने के लिए मैं वहां गई थी और कोई सवाल तेरी थो यह स्नेक नहीं है तुझे अंदाजा भी है कौन है मेरे दिल का टुपड़ा यह ला ला गल्ला गल्ला थे मुझे ठांग दूँगा तुझे जानती हूँ इसने क्या देखा यह जिस डील में तुम्हारे साथ गया था वही पुजारी की सुपारी जो हमें मिली थी जिसमें चार करोड हमें मिलने थे उसे पुजारी की रूप में अलक्स मिला जो हकीकत में शिवम राज है जब बिहारी गैंग को लेकर यह शिवम राज को मारने गया तो तुमने ही आकर उसकी जान बचाए ऐसा का इसने मेरी दिलरुबा मेरे लिए अपनी जान दे सकती है वो मुझे कभी धोखा नहीं दे सकती अभी बोलू तो अभी जान दे देगी हो इंडियन नाम सुनते ही भून डालने का मन करता है उसके बावजूद एक इंडियन लड़की से मैंने अपनी जान से भी ज्यादा प्यार किया बदले भी क्या मिला मुझे मारने का प्लाइन बना कर यहां से मेरे सारी इंफर्मेशन लीग करती रही मैं तुझे नहीं जुणगा मेरी जिंदगी का मकसद तो यही था कि तुझे मौत के खाट उतारू जिस दिन तु माफिया से टेररिज्म में टरन हुआ इंडिया पर अटैक शुरू कर दिये उसी दिन शिवम ने तुझे टार्गेट बना कर अलेक्स बनकर यहां एंट्री ली तेरी माफिया से तुझे ह तुमारे डूपलिकेट के बार में हमें देर से पता चला इसलिए अब तक तेरी सासे चल रही है हालो भाई भाई निशाना लगा तो ठिकाने पर दुश्मनी की तो ठिकाने पर इंडिया को लगाऊंगा ठिकाने पर और तेरे घरवानों को शम्शान पर मेरे डुप्लिकेट को मार कर ये मत समझना कि तू जीत गया है सारे इंटरनेशनल माफिया मेरे नाम से धर-धर कामते हैं समझा अच्छा सुन तू एक काम कर तेरे मरने की दिक बहुत करीब आरा है इसलिए तू ऐसा कर कि सारे अंडरवर्ड वहलों को अपनी माउथ की तावद दे दे हां कोई कमी मत करना कोई कंजूसी नहीं उसके बार तू निकल जाना ठीक है न अबे अकल के दुश्मन उससे पहले मैंने मंदिरा को क्यों मारा ये सवाल नहीं पूछेगा क्या मेरा धंदा, मेरी इमेज, मेरा कारोबार, सब कुछ बरबाद करके तू कहीं जाकर छुप जाएगा और मैं तुझे ऐसे ही छोड़ दूँगा तू इस गलत फैमी में जी रहा है क्या मैं जिन्दा हूँ, ये जानने के बाद तुझ में मेरे सामने आने की हिम्मत ही नहीं है मंदिरा की जान मैंने ली है, ये सुनकर भी, बदला लेने के लिए तू मेरे पास नहीं आएगा इतना बड़ा नामर्द है तू? इस मंदिर की जिम्मेदारी मेरे कंदों पर नहीं होती, तुम्हे महाँ जरूर आ जाता तेरे आने तक इंतजार करने का वक्त नहीं है मेरे पास अबे तुझे तो मैं हर्गिज नहीं छोड़ूँगा, मैं खुद आ रहा हूँ जिस मंदिर के लिए तू अपनी नौकरी छोड़ कर इस्तीफा देकर दुबक कर बैठा है ना वहीं पराकर मैं तेरे साथ उस मंदिर को शंशान बना दूँगा और तुझे भी वहीं कार दूँगा तेरी तो? चुब बे शैतान की आउलाद तुझ जैसे लोग सदियों से वही काम करते आये हैं मंदिर तोड़ो और खुद को महान समझने की गल्ती करो कभी खुद का तो कुछ नहीं बना सके अगर तुझ में वाकई उतनी हिम्मत है तो आजा, आजा सामने मंदिर उड़ाना तो दूर की बात है सर्फ यहां की एक यीट को जू के दिखा तेरी मा की डुआ भी तुझे मुझसे नहीं बचा सकती आ रहा हूँ, आ रहा हूँ तेरे पास कर था हूँ, एक ड़्दर रहा हूँ, आजा के रहा हूँ, आजा सकती पतुछ, आ रहा हूँ, आ दुआ है खऴर्ष तेर्छक, आ रहा हूँ, तिक है जो कहिंने करेक्ट टाइम पर हम लोग पहुंचे हैं उसके हवन खत्म करने से पहले ही पूरे मंदिर को धूल में मिला कर उसे यहां घसीटते हुए ले आओ उसके समाधी मैं यहीं बनाओगा जाओ कर दो ना यहीर मोंदिर कार आओए टूर कर त德ू हैं यहीर मोंदिर ए शिवम्राज, तूने मुझे चैलेंज किया थाना कि इस मंदिर की एक इड भी छूकर नहीं दिखा सकता, वो भी इस अमानुल्ला खान को यह खान क्या क्या कर सकता है, अब तू देखना क्या सकता है, आपर सकता है, जड है। मैं अब तक विश्व शान्ती के लिए ही हवन कर रहा था लेकिन लगता है कि अब तुझ जैसे नीच की बली यहां पर चड़ानी पड़ेगी क्या कहा था तुम मंदिर को धूल में मिलाएगा हां त्री नेत्र तक पहुँचने से पहले तुझे इस नंदी महाराज को पार करना होगा आजाओ व क्या अ कि ला तुम Tuesday जार्या सबकार्प्ट nuclear थाधनी पार चँ़ाई जयाख है अलसी रोफ लब Federal प्रुट एक जो बोजाए प्रुट जूजा प्रुट प्रुट टूजा प्रुट खुझार में हर धर्म को आश रहे देने वाली भारत की ये पुण्य भूमी है, पवित्र कुरान में लिखे, जहाँ शब्द का तुम लोग गलत इस्तिमाल करते हो, तुम जैसे आतंक वादियों के खून से मैं इस मंदिर का भी शेक करूँगा, कौशल्या सुप्रजा राम पूर्व संस्था प्रवरतत ये एक कान से, अल्ला हो अकबर का आजान दूसरे कान से सुनने वाले, इस भूमी के लिए अपनी जान देने वाले हिंदुस्तानी है हम, हिंदो मुस्लिम भाई भाई की भावना को ठेस पहुचाने वाले, तुझ जै से आतल्कवादी के मनसूबों को काम्याब नहीं होने दिया है हमारी धर्ती का कोना-कोना, चाहे वो किसी भी धर्म का क्यू ना हो, हर किसी का फर्ज है कि उसे अपने गले से लगा कर एक पवित्र भूमी माने, मंदिर हो या मस्जिद, गिर्जा घर हो या गुरू द्वारा, या फिर कोई भी धार्मिक पूजा अस्थल क्यों ना हो, हर स्थान पवित्र होता है, उसकी रक्षा करना हर इंसान का करतव्य है, धर्मो रक्षती र और रक्षता है